तो हलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू माइटूब चैनल वार्सटी और आज हम देखेंगे अपने एंडॉइड फोन के लिए बेस्ट स्क्रीन रिकॉर्डर कौन सा है वैसे तो आपको पेले स्टोर के बहुत से स्क्रीन रिकॉर्डर मिल जाते हैं पर आज हमारा मेन परपस है ह हम पबसी मोबाइल को कैसे सकीन रिकॉर्ड करें क्योंकि उसमें हमारा फोन बहुत ही लैक करने लगता है जब हम रिकॉर्ड करते हैं क्योंकि पब्सी मोबाइल य। 够्रीडि एतना हैवी गेम है जो कि हमारे नहीं कमझेम heSir कर लेता है पूरे रिक्षोर्सें यूज करने लगता है वो Android के तो आज हम वैसे तो आपको पेले स्टोर पे काफी स्कीन रिकॉर्डर मिल जाती है तो चलिए मैंने इसको डाउनलूड कर लिया है प्ले स्टोर से और आप चलिए हम खोलते हैं इसको एजेट स्कीन रिकॉर्डर यहां हम सेटिंग में जाएंगे देखिए आप रिजूलूशन यहां रिजूलूशन आपको मैक्सिमम करना है क्योंकि अगर हम इसको चेंज करते हैं तो हमारा वीडियो ब्लर ही प्रोडक्ट होगा इसको आप चेंज कर निचुत नहीं है आप अगर 60 करेंगे तो हां आपका गेम लेगी होने लगेगा तो उसको भी चेंज करने नहीं है आप आटो ले लेगा यहां देखिए रिकॉर्ड ओडियो इंटर्नल ओडियो एंड्रोड 10 प्लस के ऊपर आप अगर आप यूज करें अंड्रोड 10 के ऊप आपको आडियो रिकॉर्ड हो सकता है और एंड्रोड के नीचे पॉसिबल नहीं है और यहां पर आपको काफे फंक्शनालिटी मिल जाती है यूज मैजिक बटन इस्क्रेंशोड कैमरा फेस कैम आप यूज कर सकते हैं और ब्रसेज यूज कर सकते हैं आप एकनम रन टाइम पर वीडियो रिकॉर्डिंग के समय तो चलिए मैं आप पबजी खोलता हो देखते हैं कैसे इसमें हम रिकॉर्ड कर सकते हैं पबजी को हमारा पबजी ओपन हो चुका है अब हम चलिए देगे ट्रेनिंग ट्रेनिंग स्टेशन पर चलते हैं और देखते हैं हमारे स्कीन कैसे फोन लैगी तो नहीं हो रहा है मेरा फोन है और प्ले मैं यूज कर रहा हूँ यह देखिए फोन तो मेरा लैगी नहीं हो रहा है यह देखिए बैस चल रहा है कुछ लैग नहीं हो रहा है मेरा फोन रहा है तो आप यह भी यूज़ कर सकते हैं यह बेस्ट एंड्रोइड स्क्रीन एप है आप यूज़ कर सकते हैं अगर आपका यूट्यूब को कोई गेनिंग चैनल है तो आप अगर वीडियो अपलोड करते हैं स्क्रीन रिकॉड करके तो भी काफी हलफू सेफे होता आप यूट्यू नहीं की स्क्रीन कॉस्ट अगर आप अपब जी मोबायल पर करते हैं छब्सकेली काफी आपबना बजस्त नहीं तो तो आप स्क्रीन रिकॉर्ट करके वीडियो डाल सकते हैं अपने चैनल पर तो में आपको मेरा वीडियो पसंद आए होगा अगर पसंद आता लिए प्लीज लाइक करिए शेयर करिए सब्सक्राइब जरूर करिए